Hey guys, what's up? This is a very critical update about the market because आज के दिन FOMC फेडरल रिजर्व की मीटिंग होने वाली है। यूएस में होगी, लेकिन इंडिया का उसका टाइम होगा रात के साढ़े ग्यारह बजे। तो आज रात के साढ़े ग्यारह बजे मार्केट में एक बड़ा मूवमेंट देखने मिल सकता है, बड़ा वोलेटाइल मूवमेंट देखने मिल सकता है। उसके बारे में आज के वीडियो में डिस्कस करेंगे। ट्रेड लेने से पहले किन चीजों का आपको ध्यान रखना है, किस हिसाब से लेवल्स देखने मिल रहे हैं, वन बाय वन सारी चीजें आपको बताऊंगा। पूरा वीडियो देखिए, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्रिटिकल वीडियो रहने वाला है। अगर हर रोज मैं यहाँ पे जो इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करता हूँ, नॉलेज शेयर करता हूँ, अगर आपको पसंद आती है डेफिनेटली वीडियो को एक लाइक कीजिए, मेरा मोटिवेशन यहाँ पे बढ़ता है। अगर आप नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। Hey guys, I am Keyur, you are watching Crypto King YouTube channel. चलिए दोस्तों आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले फेडरल रिजर्व की जो मीटिंग है, FOMC मीटिंग, उसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो यहाँ पे ट्विटर पे मैंने ऑलरेडी आप लोगों के साथ शेयर किया है FOMC मीटिंग का जो रिजल्ट है 1:45 AM, राइट, ये यहाँ पे 25 और 26 तारीख को। लेकिन आज के दिन यहाँ पे जो इंटरेस्ट रेट में हाइक, डेफिनेटली इंटरेस्ट रेट में हाइक होगा, लेकिन यहाँ पे आप लोगों के साथ मैंने एक क्वेश्चन भी शेयर किया है कि आपको क्या लगता है कितने बेसिस पॉइंट, कितने परसेंटेज यहाँ पे हाइक होगा। क्या आपको लगता है कि 50 बेसिस पॉइंट, इसका मतलब 0.5% हाइक होगा, या फिर क्या आपको लगता है कि 75 बेसिस पॉइंट हाइक होगा, इसका मतलब 0.75%, या फिर 100 बेसिस पॉइंट मतलब 1% यहाँ पे इंटरेस्ट रेट हाइक होगा। उससे पहले आपको एक सिंपल चीज बता देता हूं कि इंटरेस्ट रेट हाइक क्यों होता है। सबसे पहली चीज आपने देखा होगा in the past few months US में इन्फ्लेशन बहुत ज्यादा, सारी कंट्रीज में इन्फ्लेशन बढ़ रहा है, बट यूएस का इन्फ्लेशन डेटा यहाँ पे काफी मेजर इंपैक्ट करता है इन द स्टॉक मार्केट, और ओवरऑल स्टॉक मार्केट की वजह से यहाँ पे crypto मार्केट में भी इंपैक्ट देखने मिलती है। तो अब यहाँ पे यूएस का इन्फ्लेशन बढ़ रहा है, यूएस का इन्फ्लेशन बढ़ता है तो फेडरल रिजर्व की जो FOMC मीटिंग होती है, FOMC एक कमेटी है, तो वो कमेटी यहाँ पे हर मंथ एक मीटिंग करती है। उस मीटिंग में ये इन्फ्लेशन को कम करने के लिए इंटरेस्ट रेट को बढ़ाया जाता है, और जब भी इंटरेस्ट रेट बढ़ते हैं तब लोग यहाँ पे वोलेटाइल मार्केट्स होती है, for example crypto market, stock market, उसमें से अपना पैसा निकाल लेते हैं। बाकी सारी इसके बारे में मैंने डिस्कस किया, और बाकी सारी मार्केट्स में जो स्टेबल होती है उसमें यहाँ पे अपना पैसा लगा देते हैं। जब भी इंटरेस्ट रेट हाइक होता है, इन्फ्लेशन हाई होता है, इन्फ्लेशन हाई होने की वजह से उसको कम करने के लिए गवर्नमेंट इंटरेस्ट रेट को बढ़ाती है। जब इंटरेस्ट रेट बढ़ता है यहाँ पे मार्केट के लिए वो चीज बेरिश होती है। crypto मार्केट, स्टॉक मार्केट जो वोलेटाइल मार्केट्स होती है उन मार्केट्स में यहाँ पे बेरिश मूवमेंट देखने मिलता है। अब यहाँ पे हम लोग चार्ट्स पे जाते हैं, क्या क्या चीजें देखनी चाहिए। इससे पहले एक चीज बता दूं कि अगर यहाँ पे 100 बेसिस पॉइंट हाइक आज रात 11:30 बजे मैं यहाँ पे ट्विटर पे पोस्ट कर दूंगा, बाकी हमारा टेलीग्राम चैनल है, लिंक डिस्क्रिप्शन पिन कमेंट में मिल जाएगी, वहां पे भी आपको मिल जाएगा कितने बेसिस। अगर 100 बेसिस पॉइंट हाइक होता है मार्केट के लिए वो चीज बेरिश होगी, मार्केट में आपको डंप देखने मिल सकता है। इस चीज का आपको ध्यान रखना। अब टेक्निकल के हिसाब से, चार्ट्स के हिसाब से क्या देखने मिल रहा है, सबसे पहली चीज इस चार्ट के बारे में मैंने डिस्कस किया है। क्या हुआ था यहाँ पे, मैंने आपको बताया था कि पहले bitcoin का प्राइस साइडवेज मूवमेंट कर रहा था, यहाँ पे भी bitcoin का प्राइस साइडवेज मूवमेंट कर रहा था, बट उसके बाद क्या हुआ, bitcoin के प्राइस ने थोड़ा सा चकमा दिया। चकमा दिया मतलब क्या हुआ, यहाँ पे आप देख सकते हो इस हिसाब से थोड़ा सा यहाँ पे ये जो रेजिस्टेंस लाइन था, यहाँ पे उसने रेजिस्टेंस को ब्रेक किया। In the same way currently भी bitcoin ने क्या किया, यहाँ पे रेजिस्टेंस को ब्रेक किया। चकमा देने के बाद क्या हुआ, bitcoin का प्राइस यहाँ पे वापस उसी एरिया में आ गया, नीचे नीचे नीचे। करंटली क्या हुआ, bitcoin ने वापस वो रेजिस्टेंस ब्रेक किया था, वो सपोर्ट बना था, लेकिन उसी सपोर्ट को थोड़ा सा जूम इन कर लेते हैं, उसी सपोर्ट को bitcoin के प्राइस ने वापस यहाँ पे नीचे की ओर ब्रेक कर दिया। अब यहाँ पे मेजर सपोर्ट हमारे हमारे लिए कौन सा बन जाता है, this is coming at around nineteen thousand dollars, जिसके बारे में हमने बात की है। अगर यहाँ पे हंड्रेड बेसिस पॉइंट हाइक देखने मिले, आपको bitcoin का प्राइस थोड़ा सा नीचे आते हुए देखने मिल सकता है, सपोर्ट ले सकता है एट अराउंड नाइनटीन थाउजेंड डॉलर्स। इस चीज को शॉर्ट टर्म में क्या करना है वो भी मैं आपको बताऊंगा, बट यहाँ पे जो मेजर सपोर्ट है, major support is coming at around nineteen thousand dollars. दूसरा चार्ट यहाँ पे आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूं, इसके बारे में भी मैंने बात की है, जो है five day simple moving average, जो यहाँ पे आप ब्लू कलर का मूविंग एवरेज देख रहे हो। जब भी bitcoin का प्राइस इस ब्लू कलर के मूविंग एवरेज, मैंने आपको एग्जैक्टली इस पॉइंट पे बताया था कि क्या होगा, bitcoin का प्राइस ब्लू कलर वाले मूविंग एवरेज मतलब five day simple moving average को यहाँ पे ब्रेक करे, उसके बाद उसी एरिया को यहाँ पे एज ए रेजिस्टेंस टेस्ट करे, उसके बाद वापस डंप देखने मिल सकता है, जिसके बारे में डिटेल्स मैंने यहाँ पे ट्विटर पे भी शेयर की। इस चीज को हमें ध्यान रखना है। अब वापस bitcoin के प्राइस में, because since the last one month we are seeing this movement, जब भी आप, मैं थोड़ा सा दिखा देता हूं, जब भी bitcoin का प्राइस ने इस एरिया को, इस मूविंग एवरेज को ब्रेक किया है, उसके बाद ऊपर की तरफ ब्रेक किया एक बुलिश मूवमेंट, नीचे की तरफ ब्रेक किया बेरिश मूवमेंट, उसके बाद वापस ऊपर की तरफ ब्रेक किया बुलिश मूवमेंट, नीचे की तरफ ब्रेक किया बेरिश मूवमेंट, राइट। उसी हिसाब से यहाँ पे ऊपर की तरफ ब्रेक किया बुलिश मूवमेंट। अब यहाँ पे वापस उसने इस एरिया पे नीचे की तरफ ब्रेक किया, आपको यहाँ पे बेरिश मूवमेंट देखने मिल रहा है। अब जब यहाँ पे देखिए ये मूविंग एवरेज थोड़ी सी यहाँ पे नीचे आए, उसके बाद bitcoin का प्राइस इस मूविंग एवरेज को क्रॉस करे, उसके बाद हमें यहाँ पे एक बुलिश मूवमेंट देखने मिल सकता है। ये चार्ट मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा on Telegram channel. Currently resistance कहां पे आ रहा है, करंटली एक चीज को देखना है कि इस मूविंग एवरेज को सबसे पहले थोड़ा सा नीचे आए, रेजिस्टेंस एरिया कहां पे देखने मिल रहा है, रेजिस्टेंस एरिया मतलब इस एरिया को ब्रेक करे twenty one thousand five hundred dollars, उसके बाद हमें यहाँ पे एक बुलिश मूवमेंट देखने मिल सकता है, राइट। ये चार्ट मैं आपके साथ शेयर करूंगा ऑन टेलीग्राम, लेकिन उससे पहले आज के दिन मेन चीज यहाँ पे ध्यान रखनी है कितने बेसिस पॉइंट हाइक होता है, बिकॉज अगर ज्यादा बेसिस पॉइंट हाइक होता है रिसेशन भी डिक्लेयर हो सकता है इन यूएस, इस चीज को आपको ध्यान रखना है। अगर रिसेशन आता है मार्केट के लिए बहुत ज्यादा बेरिश सिचुएशन बन जाएगी। बाकी मैंने आपको यहाँ पे शॉर्ट टर्म में अगर थोड़ा सा देखना चाहते हो तो एक फिबोनाची रिट्रेसमेंट, मतलब नीचे से लेके ऊपर तक अगर हम एक फिबोनाची रिट्रेसमेंट ड्रॉ करते हैं तो जो शॉर्ट टर्म वाले लेवल से यहाँ पे 20,960, ये चार्ट भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा, लेकिन 20,960 पे एक सपोर्ट आ रहा है जो यहाँ पे bitcoin ने उस एरिया पे एक सपोर्ट लिया है जो 0.6 वाला फिबोनाची लेवल है। उससे नीचे अगर प्राइस आती है तो आपका यहाँ पे लेवल बन जाएगा ट्वेंटी थाउजेंड डॉलर्स, वहां से नीचे आती है तो मेजर सपोर्ट है नाइनटीन थाउजेंड डॉलर्स। बट पूरी मार्केट यहाँ पे टेक्निकल्स डेफिनेटली काम करेंगे, but at the same time यहाँ पे जो फंडामेंटल news आएगी आज के दिन FOMC मीटिंग में जो डिसीजन लिया जाएगा, कितना इंटरेस्ट रेट हाइक होता है, उस पर यहाँ पे काफी ज्यादा डिपेंडेंट मार्केट रहेगी। तो दोस्तों आई होप यहाँ पे जो भी चीजें मैंने कवर की है, be it fundamental be it technical, सारी चीजें आपको समझ में आई होंगी। मैं मैक्सिमम ट्राई करता हूं कि in the easiest word, in the simplest word आप लोगों के साथ इन चीजों को शेयर कर पाऊं, जिससे आप अच्छे ट्रेड्स ले पाओ और आप यहां पे अच्छा खासा बेनिफिट बुक कर पाओ। अगर ये सारी चीजें आपको पसंद आती है, एक छोटी सी चीज आप कर सकते हो, एक लाइक बटन को प्रेस कर सकते हो, मेरा मोटिवेशन यहाँ पे बढ़ता है। शेयर कर सकते हो इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ, जिससे आपके फ्रेंड्स भी यहाँ पे crypto मार्केट में Trading करके एक अच्छा खासा बेनिफिट बुक कर पाए। चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो अगर आप नए हो, सब्सक्राइब के बाजू में आपको बेल आइकन भी मिल जाता है, वो भी प्रेस कर दीजिए। चलिए दोस्तों इसके साथ आज का वीडियो खत्म करते हैं, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Stay safe, stay healthy, thank you, जय हिंद।